नमस्ते प्यारे विद्यार्थियों, meribhashahindibhasha परिवार में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम कक्षा दसवीं के लिए ये अभ्यास प्रश्न पत्र हल करने वाले हैं। आइए देखते हैं इसमें किस तरह के प्रश्न पूछे गए हैं। सबसे पहले यहाँ पर आप अपठित गद्यांश देख सकते हैं। इसको आपको ध्यान से पढ़ना है और इससे पूछे गए प्रश्नों के उत्तर आपको देने हैं। आइए जल्दी से इसे हम पढ़ लेते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि इस गद्यांश में क्या बताया गया है। निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। इच्छाएं दरिद्र बनाती हैं। दरिद्र का अर्थ क्या होता है? गरीब। जो हमारी इच्छाएं हैं वो हमें कहीं ना कहीं गरीब बनाती हैं। उनसे ही याचना और दासता पैदा होती है। याचना करना यानी कि कुछ मांगना और दासता यानी कि गुलामी। यानी कि जब हमारे मन में बहुत सारी ऐसी इच्छाएं उत्पन्न होती हैं जिनको हम नियंत्रित नहीं कर सकते, तो हमारा मन उन इच्छाओं का दास बन जाता है, गुलाम बन जाता है। फिर उनका कोई अंत ही नहीं होता, फिर उनका कोई अंत भी नहीं है। जितना उन्हें छोड़ो उतना ही व्यक्ति स्वतंत्र और समृद्ध होता है। यानी कि इच्छाओं को अगर हम छोड़ देते हैं, नियंत्रित कर लेते हैं, तो हम स्वतंत्र हो सकते हैं और समृद्ध बन सकते हैं। जो कुछ भी नहीं चाहता है उसकी स्वतंत्रता अनंत हो जाती है। यानी कि जिस व्यक्ति के पास इच्छाएं नहीं होती हैं वो हमेशा स्वतंत्र रहता है। एक सन्यासी के पास कुछ रुपए थे। उसने कहा कि वह उन्हें किसी गरीब आदमी को देना चाहता है। बहुत से गरीब लोगों ने उसे घेर लिया और उससे रुपयों की याचना की। याचना करना यानी कि मांगना। उसने कहा, मैं अभी देता हूँ, मैं अभी उसे रुपए दिए देता हूँ जो कि इस जगत में सबसे ज़्यादा गरीब और भूखा है। ये कहकर सन्यासी भीतर गया। तभी लोगों ने देखा कि राजा की सवारी आ रही है। वे उसे देखने में लग गए। इसी बीच सन्यासी बाहर आया और उसने रुपए हाथी पर बैठे राजा के पास फेंक दिए। राजा ने चकित हो इसका कारण पूछा। चकित होना यानी कि हैरान होना। तो राजा अचानक से हैरान हो गए। फिर लोगों ने भी कहा कि आप तो कहते थे कि मैं रुपए सर्वाधिक दरिद्र को दूंगा, दरिद्र यानी कि गरीब व्यक्ति को दूंगा। सन्यासी ने हंसते हुए कहा, मैंने उन्हें दरिद्रतम व्यक्ति को ही दिए हैं। दरिद्र यानी कि गरीब और दरिद्रतम यानी कि बहुत ज़्यादा गरीब। वह जो धन की भूख में सबसे आगे है, क्या वह सर्वाधिक गरीब नहीं है? तो यहाँ पर सन्यासी कहते हैं कि जो राजा है उसको सबसे ज़्यादा लालच है धन कमाने का, और वो सबसे बड़ा क्या है? गरीब व्यक्ति है। इसीलिए उसने पैसे राजा की ओर फेंक दिए हैं। तो ये हमारा गद्यांश है। समझने के बाद आइए इससे जो प्रश्न पूछे गए हैं उनको देख लेते हैं। यहाँ पर आप पहला प्रश्न देख सकते हैं, इच्छाएं दरिद्र बनाती हैं, इसका क्या परिणाम होता है? परिणाम यानी कि जब हम दरिद्र बन जाते हैं इच्छाओं से तो उसका क्या फल मिलता है। इच्छाएं व्यक्ति को ईर्ष्यालु बना देती हैं, ऐसा तो गद्यांश में नहीं बताया गया था। इच्छाएं व्यक्ति को याचक बना देती है, बिल्कुल सही है। इच्छाएं व्यक्ति को लालची बना देती है, ये भी कुछ कुछ हद तक सही है। इच्छाएं व्यक्ति को स्वार्थी बना देती है। तो सबसे सही विकल्प के साथ हमें जाना है। तो गद्यांश के हिसाब से सबसे सही विकल्प क्या है?
इच्छाएं हमें दरिद्र बनाती हैं और इच्छाएं व्यक्ति को याचक बना देती हैं, मांगने पर मजबूर बना देती हैं। तो यहाँ पर दूसरा विकल्प सही है। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, सन्यासी ने राजा को रुपए क्यों दिए? राजा से डरकर? बिल्कुल भी नहीं। राजा धन की भूख में सबसे आगे था, ऐसा सन्यासी को लगता था, क्योंकि राजा बहुत लालची है और उसको कुछ ना कुछ नया प्राप्त करना है, बहुत सारा धन इकट्ठा करना है। तो दूसरा विकल्प यहाँ पर क्या है? सही है। अन्य याचक न मिलने के कारण, ऐसा तो बिल्कुल नहीं था। राजा का घमंड तोड़ने के लिए, ऐसा भी नहीं था। तो सबसे सही विकल्प कौन सा है? दूसरा। आगे बढ़ जाते हैं, किस परिस्थिति में स्वतंत्रता अनंत हो जाती है? तो ये भी हमारे गद्यांश में हमने अभी अभी पढ़ा है। ऐसी कौन सी परिस्थिति होती है जब हमारी स्वतंत्रता अनंत हो जाती है, कोई उसको छीन नहीं सकता है? जब व्यक्ति बंधन युक्त होता है? बिल्कुल भी नहीं। जब व्यक्ति कुछ भी नहीं चाहता है, उसके मन में कुछ भी इच्छाएं नहीं बचती है, वो कुछ भी नहीं चाहता है, तो उसकी जो स्वतंत्रता है वो अनंत हो जाती है, यानी कि दूसरा विकल्प यहाँ पर सबसे सही है। जब व्यक्ति का मान स्वतंत्र होता है, मान बिल्कुल भी नहीं। जब व्यक्ति क्रोधित होता है, बिल्कुल भी नहीं। तो यहाँ पर सबसे सही विकल्प कौन सा है? दूसरा। इच्छाओं का कोई अंत नहीं होता, स्पष्ट करें। तो ये यहाँ पर आपको बहुवैकल्पिक प्रश्न नहीं दिया गया है, बल्कि इसका उत्तर आपको खुद से लिखना है। इच्छाओं का कोई अंत नहीं होता, स्पष्ट करें। तो हम सभी जानते हैं इच्छाओं का कोई अंत नहीं होता। जैसे जैसे हमारी इच्छाएं बढ़ती जाती हैं तो हम उनको पूरा करने के लिए याचक बन जाते हैं, हम गुलाम बन जाते हैं इच्छाओं के। तो इस तरीके से आप अपने प्रश्न का उत्तर लिख सकते हैं। गद्यांश के हिसाब से ही आपने अपने शब्दों में इसका उत्तर लिखना है। कभी-कभी बच्चे गद्यांश में से ही वैसे का वैसा उठाकर लिख देते हैं, जो कि सही तरीका नहीं है। गद्यांश में से तो आपने देखना है, लेकिन उसको समझने के बाद अपने शब्दों में परिवर्तित करके आपको इसका उत्तर लिखना है, तभी आपको सबसे सही अंक मिलेंगे। तो ये हमारा चौथा प्रश्न था। आइए आगे बढ़ जाते हैं। क्या इच्छाएं होना गलत है? तर्क सहित उत्तर दें। अगर इच्छाएं हमें दास बना देती है, याचक बना देती है, तो इसका मतलब इच्छाएं होनी नहीं चाहिए। तो इसी से संबंधित आपसे प्रश्न पूछा गया है कि क्या इच्छाएं होना गलत है? आपको क्या लगता है? आपको लगता है गलत है तो इसका आपने तर्क सहित उत्तर बताना है, और अगर आपको लगता है सही है तो उसका भी आपने कारण बताना है। तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं कि इच्छाएं होना गलत नहीं है, लेकिन इच्छाओं का अनियंत्रित होना गलत है। कभी-कभी हमारी इच्छाएं बढ़ती ही जाती है और हम लालच में आकर इतनी सारी इच्छाओं के पीछे भागते-भागते अपनी स्वतंत्रता को खो देते हैं, हम इच्छाओं के गुलाम बन जाते हैं। तो इच्छाओं का होना सही बात है, लेकिन इच्छाओं का अनियंत्रित होना, बढ़ते ही जाना गलत बात है। इस तरीके से आप अपने विचार यहाँ पर लिख सकते हैं और सभी विचार आपकी इच्छाओं से संबंधित होने चाहिए। इसमें कोई उदाहरण भी आप दे सकते हैं कि हमारी कुछ इच्छाएं ऐसी होती है जैसे हमें पैसे मिल जाते हैं तो हम और पैसे कमाना चाहते हैं और पैसे कमाना चाहते हैं, और कभी-कभी पैसे कमाने की दौड़ में हम इतने अंधे हो जाते हैं कि सही और गलत का फ़र्क भूल जाते हैं। तो इच्छाएं होना अच्छी बात है, क्योंकि हमारे मन में इच्छा नहीं होगी तो हम जीवन जी नहीं सकते हैं।
तो इच्छाओं का होना अच्छी बात है, लेकिन उनको सही तरीके से हमें आगे लेकर जाना है। इच्छाओं के आधार पर हमें अंधा अनुकरण नहीं करना है। तो इस तरीके से आप अपना उत्तर लिख सकते हैं। पिछले कुछ वर्षों में उपन्यास की अपेक्षा कहीं अधिक हलचल कहानी के क्षेत्र में दिखाई दी है। इसका एक कारण यह भी है कि नए कहानीकारों ने एक दूसरे की होड़ में रचना करने का प्रयत्न किया है। हम सभी जानते हैं उपन्यास बहुत बड़े होते हैं और कहानियाँ छोटी होती हैं और कहानियों के पढ़ने वाले जो पाठक हैं और साथ में कहानियों को लिखने वाले जो लेखक हैं वो पिछले कई दिनों से काफ़ी मात्रा में बढ़ रहे हैं। ऐसा ही कुछ हमारे गद्यांश में बताया जा रहा है। और ये जो कहानीकार हैं नए नए, वो एक दूसरे की होड़ में, प्रतिस्पर्धा में, कंपटीशन में रचना करने का प्रयत्न कर रहे हैं। और न केवल सशक्त और मंझी हुई कहानियों की सृष्टि की, सृष्टि करना मतलब रचना या कहानी लिखना, बल्कि कहानी के क्षेत्र में नए मूल्यों की अवतारणा भी कर दी। बिंबों के माध्यम से अपनी जीवन दृष्टि को व्यक्त करने और कला के गर्भ से सामाजिक जीवन को प्रगति और नवनिर्माण का संकेत देने के जैसे सफल और सार्थक प्रयत्न कहानी के अंतर्गत हुए हैं। यानी कि कहानी का जो क्षेत्र है और विस्तृत होता जा रहा है, नए नए कहानीकार अपने हिसाब से कहानियाँ लिख रहे हैं, साहित्य की और किसी भी विधा के अंतर्गत नहीं हो पाए। तो कहानी में जितने प्रयोग हुए हैं नए नए, वो बाकी विधाओं में नहीं हो सके हैं। कहानी की सबसे बड़ी सफलता इसी बात में रही है कि उसने एक निश्चित रूप या दिशा को न अपनाकर अलग अलग कहानीकारों के हाथों कई दिशाओं में प्रगति की है। यानी कहानी का कोई निश्चित रूप नहीं है कि इसी विषय के ऊपर कहानी लिखी जाएगी, कहानी किसी भी विषय पर लिखी जा सकती है और ये जो नया नया रूप है, कोई रूप निश्चित ना होना, ये उसकी सबसे बड़ी खास बात है। आज के कहानीकारों का क्षेत्र पहले की अपेक्षा कहीं विस्तृत है। जीवन और समाज के बहुत दूर दूर अपेक्षित और छिपे हुए कोनों तक उनकी दृष्टि अपने कथानक की तलाश में पहुंच जाती है। आजकल ऐसे ऐसे विषयों के ऊपर भी कहानी लिखी जा रही है जो बहुत ही ऐसे विषय हैं जिनके ऊपर लोग बातचीत करना पसंद नहीं करते, या ऐसे विषय हैं जो समाज से कहीं ना कहीं छूटे हुए हैं और कहीं ना कहीं उनको उदासीनता की दृष्टि से देखा जाता है। दूसरे इस दृष्टि से कि छोटी से छोटी और साधारण से साधारण घटना को भी वे जीवन संदर्भ में निश्चित आलोक देकर प्रस्तुत करते हैं। आलोक देना यानी कि प्रकाश देना। तो इस तरह से कहानी का किस तरह से विकास हो रहा है, किस तरह की कहानियाँ लिखी जा रही है, नए नए कहानीकार किस तरह की कहानियाँ लिख रहे हैं, तो इसके बारे में ये हमारा गद्यांश है। आशा करती हूँ आपको विषय वस्तु समझ में आ गई होगी। आइए जल्दी से यहाँ से जो प्रश्न पूछे गए हैं उनको भी देख लेते हैं। साहित्य में उपन्यास की अपेक्षा कौन सी विधा अधिक प्रचलित होती जा रही है? तो ये तो बड़ा ही आसान सा प्रश्न है, आप आराम से बता सकते हैं। कहानी की हम बात कर रहे हैं। प्रस्तुत गद्यांश का उद्देश्य क्या है? तो क्या है उद्देश्य? व्यंग करना ऐसा तो नहीं है, आलोचना करना ऐसा भी नहीं है, समस्या समाधान करना ऐसा भी नहीं है। बस वो हमें जानकारी देना चाहते हैं कि आजकल साहित्य जगत में उपन्यास की अपेक्षा कहानी के क्षेत्र में बहुत अधिक विकास हुआ है और बहुत नए नए तरीके से कहानियाँ लिखी जा रही हैं। तो कौन सा विकल्प सही है? दूसरा विकल्प सही है।
कहानी की प्रमुख विशेषता क्या है? भाव विहीन होना, सीमित विषय का होना, नियमित वर्णों का होना, निश्चित रूप या दिशा को न अपनाना। तो कहानी की सबसे बड़ी विशेषता यही है कि वो किसी निश्चित रूप या दिशा को नहीं अपनाती है और इसी कारण से कहानी के क्षेत्र में नए नए प्रयोग हो रहे हैं और कहानी एक प्रचलित विधा के रूप में हम सभी के सामने आ रही है। गद्यांश में भी आपने इस बात के बारे में पढ़ा था, तो सबसे सही विकल्प कौन सा है? डी विकल्प सबसे सही है। किस कारणवश कहानी के क्षेत्र में नए मूल्यों का समावेश हुआ है? ऐसे कौन से कारण हैं जिनकी वजह से कहानी के क्षेत्र में नए नए मूल्यों का समावेश हुआ है? तो अभी अभी गद्यांश में हमने पढ़ा है कि जो नए नए कहानीकार हैं वो एक दूसरे के साथ प्रतिस्पर्धा करते हैं, होड़ में लगे हुए हैं और ऐसे ऐसे विषयों के ऊपर अपनी कहानी की रचनाएं कर रहे हैं जो कहीं ना कहीं छूटे हुए थे, जो बिल्कुल अलग विषय हैं। तो एक दूसरे के साथ जो होड़ का विषय है उसकी वजह से वो नए नए मूल्यों का उसमें समावेश कर रहे हैं और ऐसा कहानी के क्षेत्र में हुआ है। इस तरीके से आप अपना उत्तर लिख सकते हैं। नए रचनाकारों की आपसी होड़ की वजह से किसी बंधी हुई निश्चित दिशा में न रहना, बल्कि नए नए मूल्यों के ऊपर बातचीत करना, कहानी में नए मूल्यों के ऊपर ध्यान केंद्रित करना, समाज के अनछुए पहलुओं पर नज़र जाती रही है और इसी कारण से कहानी में नए मूल्यों का समावेश हुआ है। आज के कहानीकारों का क्षेत्र पहले की अपेक्षा अधिक विस्तृत क्यों है? तो क्यों अधिक विस्तृत है? तो इसमें भी लगभग आप वैसा ही उत्तर लिख सकते हैं, क्योंकि वो एक दूसरे की प्रतिस्पर्धा में कहानी की रचना कर रहे हैं और वो जीवन मूल्यों को नई दृष्टि से देख रहे हैं, बल्कि नए नए पहलुओं पर कहानियाँ रच रहे हैं। इस प्रश्न के उत्तर में भी आप इसी तरीके से अपनी बात को लिख सकते हैं कि नए रचनाकारों की आपसी सृजन में होड़ लगी हुई है, किसी बंधी हुई निश्चित दिशा में वो कहानी नहीं रच रहे हैं, बल्कि नए नए पहलुओं पर, नए नए विषयों पर बातचीत करके कहानी लिख रहे हैं और इसी कारण से आज के कहानीकारों का जो क्षेत्र है पहले की अपेक्षा बहुत अधिक विस्तृत हो गया है। और ध्यान रखना है कि जब भी हम गद्यांश में या पद्यांश में से प्रश्नों के उत्तर लिखते हैं तो हमें वैसे के वैसे लाइनों को नहीं लिखना है, बल्कि अपनी भाषा में परिवर्तित करके लिखना है। आइए आगे बढ़ जाते हैं और यहाँ पर आप अपठित पद्यांश को देख सकते हैं। ये कविता की कुछ पंक्तियाँ आपको यहाँ पर दी गई हैं, इनको ध्यान से पढ़ना है और समझने की कोशिश करनी है। तूफानों की ओर घुमा दो नाविक निज पतवार। पतवार क्या होता है? जिसकी सहायता से हम नाव को आगे बढ़ाते हैं। जो लकड़ी की एक लकड़ी होती है जिसकी सहायता से पानी को पीछे की ओर धकेलते हैं, उसको हम क्या कहते हैं? पतवार। आज सिंधु ने विष उगला है। सिंधु क्या होता है? समुद्र। लहरों का यौवन मचला है। आज हृदय में और सिंधु में साथ उठा है ज्वार। ज्वार क्या होता है? ज्वार और भाटा आपने सुना होगा। जब समुद्र का पानी बिल्कुल ऊंचाई की ओर जाता है उसको हम ज्वार कहते हैं, और जब नीचे की ओर उतरता है तो उसको हम क्या कहते हैं? भाटा कहते हैं। तो हृदय जो मनुष्य का दिल है, हृदय है, और जो समुद्र है उसमें समानता दिखाने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पर कवि। तूफानों की ओर घुमा दो नाविक निज पतवार।
लहरों के स्वर में कुछ बोलो, इस अंधड़ में साहस तोलो। जैसे समुद्र में लहरें उठती हैं, वैसे ही हमारे मन में, हमारे हृदय में भी उत्साह से भरी हुई लहरें उठती हैं। और लहरों के स्वर में कुछ बोलो, इस अंधड़ में साहस तोलो। अंधड़ यहाँ पर किसका प्रतीक है? विपरीत परिस्थितियों का। तो हमें साहस से काम लेना है, हमें मायूस नहीं होना है। कभी-कभी मिलता जीवन में तूफानों का प्यार। तो जीवन में जब कभी तूफान आते हैं और समुद्र में भी तूफान आते हैं तो हमें घबराना नहीं चाहिए, क्योंकि जो भी विपरीत परिस्थितियां हैं वो हमें मजबूत बनाकर ही जाती हैं, हमें कमज़ोर नहीं बनाती हैं। तूफानों की ओर घुमा दो नाविक निज पतवार। तो यहाँ पर कवि हमें प्रेरित कर रहे हैं, उत्साहित कर रहे हैं कि हमें तूफानों से नहीं डरना, बल्कि अपनी जो नाव है, जीवन की जो नाव है, उसको हमें तूफानों के अंदर लेकर जाना चाहिए और उससे बिल्कुल अपने साहस से, अपनी मजबूती से बाहर निकल कर आना चाहिए। ये असीम निज सीमा जाने, सागर भी तो ये पहचाने, मिट्टी के पुतले मानव ने कभी न मानी हार। कि हम जो मिट्टी के मानव हैं, मानव नश्वर है, जन्म लेता है तो उसकी मृत्यु भी होती है, लेकिन हम अपने मन में कभी हार नहीं मानते हैं। मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। तो हमें उत्साह के साथ अपने जीवन रूपी जो नाव है उसको विपरीत परिस्थितियों में डगमगाने नहीं देना है, बल्कि उसकी पतवार अपने हाथों में संभाल लेनी है और इसको बिल्कुल पार निकाल कर ले जाना है। तूफानों की ओर घुमा दो नाविक निज पतवार। तो नाविक से कहा जा रहा है, तो नाविक यहाँ पर नाव चलाने वाला भी है साधारण अर्थ में। नाविक यहाँ पर साधारण अर्थ में नाव चलाने वाला है और नाविक मनुष्य भी है जो अपने जीवन रूपी नाव को चला रहा है। तो यहाँ पर समुद्र में और हृदय में समानता बताई गई है। आज सिंधु ने विष उगला है का क्या तात्पर्य है, इस पंक्ति का क्या मतलब है? ज्वार विहीन होना, बाधा उत्पन्न होना, सिंधु का समाप्त होना, जल का विषैला होना। तो सिंधु जब विष उगलता है, उसमें जो तूफान आते हैं, तो बाधाएं जो उत्पन्न होती हैं उसका ये इसके अर्थ में लिया गया है। आज सिंधु ने विष उगला है, यानी कि आज बाधाएं उत्पन्न हुई है हमारे जीवन में, तो हमें अपने जीवन की नाव को डगमगाने नहीं देना है, बल्कि उसको बीच लहरों के समुद्र के बीच में चलाना है और अपने साहस के बल पर आगे बढ़ाना है। ज्वार किसका सांकेतिक अर्थ है? तो ज्वार का मतलब क्या है यहाँ पर? ज्वार जब पानी में बहुत ऊंची लहर उठती है उसको हम क्या कहते हैं? हम ज्वार कहते हैं। तो ज्वार का मतलब यहाँ पर आक्रोश है कि मन में आक्रोश होना चाहिए, उत्साह होना चाहिए, जोश होना चाहिए। तो ज्वार किसका प्रतीक है? आक्रोश का। सीमित होते हुए भी असीमित किसे कहा गया है? तो जो सिंधु होता है, सागर होता है, समुद्र होता है, उसकी कोई सीमा नहीं होती, तो उसको हम असीमित कहते हैं। हृदय और समुद्र में क्या समानता है? तो यहाँ पर हमें हृदय और समुद्र के बीच जो समानता इन पंक्तियों में दिखाने की कोशिश की है उसको समझने की कोशिश करनी है और इसका उत्तर लिखना है। तो दोनों में क्या है? ज्वार है, और ज्वार किसका प्रतीक है? आक्रोश का। तो दोनों में आक्रोश है, दोनों असीम है। हृदय की भी कोई सीमा नहीं होती, भावनाओं की कोई सीमा नहीं होती और समुद्र की भी कोई सीमा नहीं होती। और दोनों ही दृढ़ इच्छा शक्ति वाले हैं। समुद्र में भी तूफान उठते हैं, ज्वार आते हैं, और जो हमारा मन है उसमें भी तूफान उठते हैं, विपरीत परिस्थितियां आती हैं, तो दोनों में दृढ़ इच्छा शक्ति है, दोनों हार मानने वाले नहीं हैं। तो इस तरीके से आप इसका उत्तर लिख सकते हैं।
कविता का उद्देश्य क्या है? तो ये जो कविता की पंक्तियाँ हमें दी गई हैं, अपठित है, पहली बार हम पढ़ रहे हैं, तो थोड़ा सा समझने के बाद इसका उद्देश्य क्या है। तो हमने देखा कि जो कवि है वो हमारे मन में साहस का संचार करना चाहता है, हमें प्रेरित करना चाहता है, हिम्मत नहीं हारने का हमें संदेश दे रहा है, अपने ऊपर विश्वास बनाए रखने के लिए कह रहा है और अपनी नाव को हमें बिल्कुल बीच समुद्र में तूफानों के बीच ले जाने के लिए प्रोत्साहित कर रहा है। हमें डरना नहीं है, बल्कि अपने मन में जो आक्रोश है, मन में जो जोश है, जो उत्साह है, जो साहस है, उसके बल पर अपने लक्ष्य की ओर आगे बढ़ते जाना है। तो इस तरीके से आप इस कविता के उद्देश्य के बारे में लिख सकते हैं। यहाँ पर आप व्याकरण से संबंधित प्रश्नों को देख सकते हैं। तो यहाँ पर रस से संबंधित कुछ प्रश्न पूछे गए हैं। वीर रस का स्थायी भाव क्या है? बड़ा ही आसान सा प्रश्न है। तो वीर रस में क्या होता है? उत्साह होता है। तो दूसरा विकल्प क्या है? सही है। निम्नलिखित पंक्तियों में कौन सा रस है? तो यहाँ पर कुछ पंक्तियाँ आपके सामने हैं, इनको ध्यान से पढ़ना है और समझने की कोशिश करनी है कि यहाँ पर कौन सा रस है। बालधि विशाल विकराल ज्वाल जाल मानो, लंक लीलीवे को काल रसना पसारी। काल क्या होता है? मृत्यु होती है। रसना क्या होती है? जीभ होती है। पसारना यानी कि फैलाना। तो यहाँ पर अगर आपको अर्थ समझ में नहीं भी आता, विकराल क्या होता है? बहुत ही भयंकर। तो इस तरीके से थोड़ा सा अगर आप समझने की कोशिश करते हैं, पूरा अर्थ नहीं भी समझ में आता है, तो यहाँ पर भय के भाव उत्पन्न हो रहे हैं। और ये हनुमान जी से संबंधित हमारी पंक्तियां हैं कि बालधि विशाल विकराल ज्वाल जाल मानो, लंक लीलिवे को काल रसना पसारी है। बालधि विशाल विकराल ज्वाल जाल मानो, यहाँ पर बालधि का अर्थ है पूंछ। यहाँ पर उस समय की घटना का वर्णन किया गया है जब हनुमान जी अपनी पूंछ में आग लगाकर लंका को जलाने वाले होते हैं। तो उनकी पूंछ से जो लपटें निकल रही हैं वो इतनी विशाल है, इतनी भयंकर है और सारे लंकावासी बहुत ही भयभीत हो गए हैं कि कहीं पूरी की पूरी लंका ना जला डाले। और जो ये पूरी की पूरी काल है, मृत्यु है, मृत्यु ने अपना पूरा मुख खोल लिया है, अपनी जीभ बाहर निकाल ली है और पूरी की पूरी लंका को वो लील जाएगी, यानी कि नष्ट कर देगी। तो यहाँ पर लंकावासी क्या हो रहे हैं? भयभीत हो रहे हैं हनुमान जी की पूंछ में लगी हुई आग को देखकर। तो यहाँ पर कौन सा रस है? भयानक रस है। तो यहाँ पर बी विकल्प हमारा क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। बी विकल्प सही है। पर्यावरण शब्द का संधि विच्छेद कौन सा है? तो पर्यावरण बहुत ही महत्वपूर्ण शब्द है, तो आपने इसको संधि विच्छेद करके बताना है। तो परि यहाँ पर हमारा क्या है? उपसर्ग है। और यहाँ पर उपसर्ग और मूल शब्द भी आप देख सकते हैं। और आवरण क्या होता है? हमारा मूल शब्द। तो संधि भी करेंगे तो हमारी क्या बन जाएगी? परिआवरण, यानी कि पर्यावरण। दूसरा विकल्प क्या है? सही है। निरोग में उपसर्ग है, तो निरोग में यहाँ पर नी विसर्ग वाला उपसर्ग है और यहाँ पर संधि भी बनती है, तो ये हमारा पहला विकल्प क्या है? सही है। यहाँ पर आपके पास कुछ पंक्तियां दी गई हैं, इनको ध्यान से पढ़ना है और रस की पहचान करनी है। मैं सत्य कहता हूँ सखे, सुकुमार न मानो मुझे, यमराज से भी युद्ध को प्रस्तुत सदा मानो। तो यहाँ पर युद्ध करने के लिए उत्साह मन में उत्पन्न हो रहा है और उत्साह जहाँ पर होता है वहाँ पर क्या होता है? वीर रस होता है। तो यहाँ पर हमारी इन पंक्तियों में कौन सा रस है? वीर रस है।
आगे यहाँ पर एक शब्द दिया गया है, आपको यहाँ पर संधि पहचाननी है, महाओज, और इन दोनों को मिला देंगे तो हमारा बन जाएगा महोज। तो यहाँ पर वृद्धि स्वर संधि है, तो यहाँ पर कौन सा विकल्प सही है? दूसरा विकल्प सही है। तो ये आपको ध्यान से देखना है, महोज यहाँ पर औ की मात्रा आएगी तो दूसरा विकल्प सही है। रस से आप क्या समझते हैं, स्पष्ट कीजिए। तो यहाँ पर रस की परिभाषा पूछ ली गई है, तो रस क्या होता है? काव्य में जहाँ आनंद की उत्पत्ति होती है उसे हम रस कहते हैं। तो जो काव्य की पंक्तियाँ होती हैं उनको पढ़ने के बाद, सुनने के बाद जो पाठक और श्रोता होते हैं उनके मन में क्या होता है, आनंद की उत्पत्ति होती है। तो आनंद को ही हम क्या कहते हैं, रस कहते हैं। तो इस तरीके से आपने अपनी परिभाषा को लिखना है और स्पष्ट करने के लिए आप यहाँ पर एक उदाहरण भी लिख सकते हैं, अगर कोई उदाहरण आपको याद है। तो इस तरीके से यहाँ पर आपको इसकी परिभाषा लिखनी है। सत्याग्रह का संधि विच्छेद आपको बताना है, तो यहाँ पर आपको सत्याग्रह का संधि विच्छेद करेंगे तो थोड़ा सा आप अंदाजा भी लगा सकते हैं, ध्यान से पढ़ेंगे तो सत्य और आग्रह, जिसे पर्यावरण का पूछा गया था, परि और आवरण, सत्य और आग्रह। तो कौन सा विकल्प सही है आपका? डी विकल्प यहाँ पर सबसे सही है। तो इस तरीके से डी विकल्प के साथ हम जाएंगे। यहाँ पर आपसे पूछा गया है आई प्रत्यय की सहायता से आपको शब्द बनाने हैं, तो प्रत्यय हमेशा शब्द के पीछे लगते हैं, तो पढ़ाई बना सकते हैं, लड़ाई बना सकते हैं, लिखाई बना सकते हैं, बुराई बना सकते हैं। और दूसरा आपसे पूछा गया है आवट प्रत्यय की सहायता से शब्द बनाइए, तो मिलावट हो जाएगा, सजावट हो जाएगा। इस तरीके से शब्द के पीछे लगाकर आपको इस तरह से शब्दों को बनाना है। अना प्रत्यय से शब्द बनाइए, तो अना आपके शब्द के पीछे आना चाहिए, जैसे पहनना, चुनना, सुनना। अति उपसर्ग से शब्द बनाइए तो अतिशयोक्ति हो जाएगा आपका, अत्यधिक हो जाएगा, अति प्रिय हो जाएगा। इस तरह से आप शब्द बना सकते हैं। अत्यंत आपका हो जाएगा, अत्यावश्यक आपका हो जाएगा। आगे आपसे पूछा गया है कि दुर उपसर्ग का प्रयोग करके आपको कुछ शब्द बनाने हैं, तो दुरुपयोग हो जाएगा, दुर्दशा हो जाएगा, दुर्गति हो जाएगा। इस तरीके से आप शब्द बना सकते हैं। आगे आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये आपका पठित गद्यांश है, यानी कि आपकी पाठ्यपुस्तक में जो पाठ दिया गया है उससे यहाँ पर प्रश्न पूछे गए हैं। और आप ध्यान से अगर पढ़ेंगे तो आप समझ ही जाएंगे कि ये कौन से पाठ में से लिया गया है, भारतवर्ष की उन्नति कैसे हो सकती है। भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का ये पाठ है। मर्दुमशुमारी की रिपोर्ट देखने से स्पष्ट होता है कि मनुष्य दिन दिन यहाँ बढ़ते जाते हैं। मर्दुमशुमारी एक नया शब्द आप यहाँ पर देख सकते हैं, पाठ पढ़ते समय भी आपने इसको देखा होगा। तो मर्दुमशुमारी का अर्थ होता है जनगणना, लोगों की संख्या को गिनना। तो अगर हम अपनी जनगणना की रिपोर्ट देखते हैं तो हमें लगता है कि मनुष्य हर दिन बढ़ता ही चला जा रहा है, यानी जनसंख्या तो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, लेकिन हमारे जो संसाधन हैं वो सीमित हैं और हमारी सोचने की, हमारे कार्य करने की जो क्षमता है उसके ऊपर हम काम नहीं कर रहे हैं। और रुपया दिन दिन कमती होता जाता है, कमती होना यानी कि कम होता जाना।
तो अब बिना ऐसा उपाय किए काम नहीं चलेगा कि रुपया भी बढ़े और वह रुपया बिना बुद्धि बढ़े न बढ़ेगा। यानी कि जब तक हम बुद्धिमान नहीं बनेंगे, समझदारी से काम नहीं लेंगे, तब तक रुपया नहीं बढ़ सकता है, हमारी अर्थव्यवस्था ठीक नहीं हो सकती है। भाइयों, राजा महाराजों का मुंह मत देखो, मत ये आशा रखो कि पंडित जी कथा में कोई ऐसा उपाय भी बतलावेंगे कि देश का रुपया और बुद्धि बढ़े। तो यहाँ पर पंडित की तरफ इशारा करके कहा गया है कि लोग अंधविश्वासी हैं, लोगों को लगता है कि भाग्य के भरोसे ही हमारा जो समय है आने वाला वो सही हो सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है। उनको अपनी बुद्धि पर, अपने विवेक पर विश्वास रखना होगा और उसी के आधार पर भारतवर्ष की उन्नति की जा सकती है। तुम आपकी कमर कसो, आलस छोड़ो। कमर कसना यहाँ पर मुहावरे का प्रयोग किया गया है। कमर कसना यानी कि तैयार होना, कि तुम सभी भारतवासियों को अपनी कमर कस लेनी है, पूरी तरह से तैयार हो जाना है, बुद्धिमानी से काम लेना है और आलस को छोड़ना है। राजा महाराजाओं की तरफ देखकर हम अपने देश को आगे नहीं बढ़ा सकते हैं, भारतवर्ष की उन्नति नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ से कुछ प्रश्न पूछे गए हैं। मर्दुमशुमारी की रिपोर्ट किस तथ्य को स्पष्ट करती है? तो जनगणना की जो रिपोर्ट है वो किस तथ्य को स्पष्ट करती है कि मनुष्य की जनसंख्या दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, लेकिन रुपया नहीं बढ़ रहा है, यानी कि अर्थव्यवस्था हमारी कमज़ोर हो रही है। रुपये का कम होना और जनसंख्या का बढ़ना, ये दोनों विरोधाभास प्रकट कर रहे हैं और जहाँ पर इस तरीके से विरोधाभास होगा तो भारतवर्ष की उन्नति नहीं हो सकती। तो इस तरीके से आप अपने प्रश्न का उत्तर यहाँ पर लिख सकते हैं। दूसरा प्रश्न यहाँ पर पूछा गया है, लेखक कमर कसने को क्यों कह रहा है? तो अभी अभी गद्यांश हमने पढ़ा है कि कमर कस के हमें तैयार हो जाना है ताकि अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सकें, भारतवर्ष की उन्नति कर सके और राजा महाराजों से हमें ज़्यादा अपेक्षा नहीं रखनी है, उनके मुंह को नहीं ताकना है। बुद्धि और रुपए दोनों के विकास में हमें अपनी बुद्धि और विवेक के बल के आधार पर आगे बढ़ना है। अगर इस तरीके से हम आगे बढ़ेंगे और कमर कस के तैयार हो जाएंगे तो भारतवर्ष की उन्नति को कोई भी नहीं रोक सकता। इस तरीके से आप इस प्रश्न का उत्तर लिख सकते हैं। आइए आगे बढ़ जाते हैं। आगे यहाँ पर हमारी पाठ्यपुस्तक के आधार पर कुछ प्रश्न पूछे गए हैं। प्रश्न संख्या अट्ठाईस है, कविता एक वृक्ष की हत्या में कवि वृक्ष को किस रूप में देखता है और किस आशंका की तरफ इशारा करता है? कविता हम पढ़ चुके हैं एक वृक्ष की हत्या। तो कवि एक वृक्ष को किस रूप में देखता है? एक पहरेदार के रूप में देखता है, एक सहयोगी के रूप में देखता है, एक मित्र के रूप में, रिश्तेदार के रूप में या परिवार के किसी सदस्य के रूप में देखता है। तभी तो यहाँ पर कवि कहते हैं कि जब भी वो वापस लौटते हैं तो हमेशा वो उनका इंतजार करते रहते हैं, बिल्कुल एकदम सामने घर के खड़े रहते हैं और जैसे कोई रिश्तेदार होता है, परिवार का कोई आत्मीय सदस्य होता है, वैसे ही वो उसका स्वागत करता है। सुरक्षा प्रहरी के रूप में, क्योंकि वृक्ष जो है वो बिल्कुल घर के सामने है और उसके घर की रखवाली कर रहा है, क्योंकि कभी वहाँ पर नहीं रहता है, बहुत दिनों के बाद वो वापस जाता है। एक मददगार के रूप में, और एक सहायक के रूप में कवि वृक्ष को देखता है और किस आशंका की तरफ इशारा करता है। कवि इस आशंका की तरफ इशारा करता है कि अब हम धीरे-धीरे पेड़ों को काटते हुए जा रहे हैं और पेड़ों को काटने से जो हमारा पर्यावरण प्रदूषित हो रहा है, साथ में जो प्रकृति का नुकसान हो रहा है, सीधा उसका प्रभाव हमारे जीवन पर पड़ रहा है। तो ये एक बहुत बड़ी आशंका कवि के मन में है कि किस तरह से हम धीरे-धीरे पेड़ों को काटते जा रहे हैं, पर्यावरण के प्रति उदासीन हो रहे हैं। तो इस तरीके से आप अपना उत्तर यहाँ पर लिख सकते हैं। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, कवि निराला ने कविता अट नहीं रही है में किस ऋतु का वर्णन किस रूप में किया है, स्पष्ट कीजिए। तो कविता आप पढ़ चुके हैं, अट नहीं रही है, तो यहाँ पर फागुन मास में वसंत ऋतु के आगमन का जो सुंदर वर्णन यहाँ पर किया है उसके बारे में कविता अट नहीं रही में निराला जी ने बताया है कि आसपास का वातावरण कितना सुगंधित हो गया है, नए नए पत्ते आ गए हैं, कहीं पर लाल हैं, कहीं पर हरे हैं, जो डालियाँ हैं और आसपास इतने फूल हैं, सब ऐसा लग रहा है जैसे प्रकृति ने गले में फूलों की सुगंधित पुष्पमाला पहनी हुई है और वो हमें भी सुगंधित कर रही है, हमें भी आनंदित कर रही है। तो मन बिल्कुल प्रफुल्लित है, मन बिल्कुल खुश है। तो इस तरीके से आप इसका उत्तर लिख सकते हैं। आगे आपसे पूछा गया है, लेखक भारतेंदु हरिश्चंद्र ने भारतवर्ष की उन्नति कैसे हो सकती है में भारतीयों के पिछड़ेपन के कौन-कौन से कारण बताए हैं। आप अपना उत्तर कुछ इस प्रकार से लिख सकते हैं कि भारतीय अपना अधिकांश समय गप्पे मारने में बिताते हैं, वो आलसी हैं, वो बिल्कुल भी तैयार नहीं है, उन्होंने अपनी कमर नहीं कसी है। और भारतीय विभिन्न मत मतांतरों के चक्कर में पड़कर, अंधविश्वासों के चक्कर में पड़कर अपना समय व्यतीत कर रहे हैं। भारतीय जाति और धर्म के नाम पर बटे हुए हैं, शिक्षा के ऊपर उनका कोई ध्यान नहीं है। ये सभी कारण भारतेंदु हरिश्चंद्र जी ने अपने निबंध में बताए हैं और इन्हीं को आप यहाँ पर लिख सकते हैं। हॉल ऑफ फेम के प्रवेश द्वार पर किस कवि की पंक्तियाँ लिखी गई हैं और कौन सी पंक्तियाँ लिखी गई हैं? बुद्ध बारूद और पहाड़ पाठ से ये प्रश्न लिया गया है। तो अगर आपने ध्यान से पाठ को पढ़ा है, क्योंकि ये बहुत गहराई से प्रश्न पूछ लिया गया है, जिस बच्चे ने एक एक लाइन बहुत ध्यान से पाठ की पढ़ी है वही इसका उत्तर दे पाएगा। तो यहाँ पर माखनलाल चतुर्वेदी जी की जो कविता है पुष्प की अभिलाषा, मुझे तोड़ लेना वनमाली, देना तुम फेंक उस पथ पर जहाँ शीश चढ़ाने जाएं वीर अनेक। तो ये जो पुष्प की अभिलाषा कविता की पंक्तियां हैं यहाँ पर लिखी गई हैं। तो इसी प्रकार से आपने अपना उत्तर यहाँ पर लिखना था। आगे यहाँ पर रचनात्मक लेखन से आप प्रश्नों को देख सकते हैं। प्रश्न संख्या 31 में आपसे पूछा गया है कि किन्हीं एक विषय पर आपको 40 से 50 शब्दों में एक विज्ञापन तैयार करना है। विज्ञापन लेखन आपके सिलेबस का हिस्सा था, तो यहाँ पर दो आपके पास भाग दिए गए हैं, दोनों में से किसी एक के ऊपर आपने विज्ञापन तैयार करना है और दोनों ही विषय बहुत आसान दिए गए हैं और दोनों में से किसी एक विज्ञापन को आपको लिखना है। यहाँ पर अच्छे से उसको आकर्षक बनाना है ताकि अच्छे से विज्ञापन की सारी जो विषय वस्तु है, विज्ञापन के सारे जो महत्वपूर्ण बिंदु हैं वो उसमें दिखाई देने चाहिए, तभी आपको पूरे अंक मिल सकते हैं। तो क भाग में आपसे पूछा गया है, स्कूली छात्रों द्वारा बनाए गए कागज़ के थैले बेचने के लिए एक विज्ञापन तैयार करें।
तो आप स्कूल में पढ़ते हैं और मान लीजिए आप कागज़ के थैले बना रहे हैं, कोई ईएमसी का प्रोजेक्ट आप तैयार कर रहे हैं और वो आप बेचना चाहते हैं, तो किस मनोस्थिति में, किस मानसिक स्थिति में आप उसको तैयार करेंगे और क्या महत्वपूर्ण बिंदु उसमें रखेंगे, किस तरह से आकर्षक बनाएंगे कि ग्राहक उसको खरीदे। और दूसरा आपके पास विकल्प है यहाँ पर, अपनी पुरानी किताबें बेचने के लिए एक विज्ञापन तैयार करें। तो दोनों ही पर्यावरण से जुड़े हुए विषय दिए गए हैं जो हमारे आम जीवन से जुड़े हुए हैं। तो ये भी बहुत ही अच्छा टॉपिक है, आप कह सकते हैं। तो पुरानी किताबें हमारे पास बच जाती हैं तो कैसे हम उनको किसी और को दे सकते हैं, किसी ज़रूरतमंद को दे सकते हैं। तो एक आप विज्ञापन तैयार कीजिए और लोग आपके विज्ञापन से आकर्षित होकर आपसे वो किताबें खरीदें। इस तरीके से आपने इसको पूरा करना है। तो किन्हीं दोनों में से आपको एक यहाँ पर तैयार करना है। आगे यहाँ पर पत्र लेखन से संबंधित प्रश्न पूछा गया है। दो आपके पास विषय हैं, दोनों में से एक को आपको हल करना है। पत्र पत्रिकाओं में छपने वाले भ्रामक विज्ञापन जो हमें भ्रम में डालते हैं, जो दिखाते कुछ हैं और बताते कुछ हैं, और जो हमें विज्ञापन के बाद मिलता है उत्पाद वो कुछ और होता है। कि शिकायत हेतु प्रतिष्ठित समाचार पत्र के संपादक को आपको पत्र लिखना है और आपको बताना है कि ये वो विज्ञापन है जो लोगों को अपने जाल में फंसाते हैं, भ्रमित करते हैं और जिसमें जो बताया जाता है वैसा ही उत्पाद या प्रोडक्ट नहीं होता है। तो इससे संबंधित आपको एक पत्र लिखना है, या फिर आप दूसरा भी लिख सकते हैं। आपके विद्यालय में पीने के पानी की व्यवस्था अच्छी नहीं है, छात्रों की धक्का मुक्की में एक छात्र गिरकर चोटिल हो गया। इसका उल्लेख करते हुए अपने विद्यालय के प्रधानाचार्य को पीने के पानी की व्यवस्था ठीक करवाने हेतु आपको एक प्रार्थना पत्र लिखना है। और यहाँ पर शब्द सीमा भी आप देख सकते हैं, 80 से 100 शब्दों के बीच में आपने ये लिखना है। तो दोनों में से किसी एक को आपको लिखना है। तो दोनों ही विषय आपके जीवन से जुड़े हुए हैं, अच्छे से आप इनके बारे में लिख सकते हैं। आगे आपके पास यहाँ पर देख सकते हैं निबंध लेखन आपको करना है और शब्द सीमा भी यहाँ पर दी गई है। तो यहाँ पर दो विषय हैं और दोनों में से कोई एक आपको करना है। मीडिया और सामाजिक उत्तरदायित्व। मीडिया का क्या सामाजिक उत्तरदायित्व है? मीडिया में आजकल कुछ ऐसी खबरें भी होती हैं जिससे पूरे देश की शांति भंग हो जाती है। तो मीडिया का क्या सामाजिक दायित्व होना चाहिए, इससे संबंधित आपको एक निबंध लिखना है। इलेक्ट्रॉनिक ई कचरे का जो अपशिष्ट का निपटान है, अपशिष्ट क्या होता है, जो वेस्ट बच जाता है, जो इलेक्ट्रॉनिक जो कचरा है उसका जो ई कचरा भी हम इसे कहते हैं, इलेक्ट्रॉनिक हम इसको वेस्ट भी कहते हैं। तो इसका निपटान कैसे करना है, क्योंकि आजकल जो मोबाइल ख़राब हो जाते हैं वो हम ऐसे ही फेंक देते हैं, या कोई भी हमारा इलेक्ट्रिसिटी से चलने वाला सामान है उसको हम ऐसे ही दे देते हैं और वो पूरी तरह से पर्यावरण से हटता नहीं है, वो पूरी तरह से डिजोल्व नहीं होता है। तो हम क्या कर सकते हैं, हमारा क्या उत्तरदायित्व है, हम किस तरीके से ऐसा प्रबंधन करें ताकि जो ये ई कचरे का जो मैनेजमेंट है, प्रबंधन है, हम कर पाएँ, उसका निपटान कर पाएँ। तो इन दोनों विषयों से संबंधित किसी एक के बारे में आपको यहाँ पर लिखना है, तो आप अपने हिसाब से इसे लिख सकते हैं।
प्यारे विद्यार्थियों, ये हमारा पूरा का पूरा अभ्यास प्रश्न पत्र था और इसी के आधार पर आप आने वाली परीक्षा के लिए तैयारी कर सकते हैं। किस तरीके से प्रश्न पूछे जाते हैं, कुछ आपके अपठित गद्यांश होते हैं, कुछ अपठित पद्यांश होते हैं, साथ में आपकी पाठ्य पुस्तक से किस तरीके से प्रश्न पूछे जा रहे हैं, vyakaran से प्रश्न होते हैं और रचनात्मक लेखन से प्रश्न होते हैं। आपको सही तरीके से अगर आप पूरा का पूरा पेपर हल करते हैं तो आप बहुत अच्छे अंक ले सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करती हूँ जानकारी आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए और खुश होकर पढ़ते रहिए। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।